बलूचिस्तान के गैरत के ठेकेदार हैं। आप तो कहते हैं कि आप बलूचिस्तान के तब्दीली लाने के आप हैवीवेट हैं, आप चैंपियन हैं, आप ठेकेदार हैं। आप तो कहते हैं कि आप बलूचिस्तान के रस्म रिवाजों के ठेकेदार हैं, लेकिन आजकल जो आप कर रहे हैं, आप क्या कर रहे हैं? ये बलोच को बलोच के साथ लड़ा रहे हैं आप। आप कहते हैं कि रस्म रिवाज की हम पामाली नहीं होने देंगे, बलूचिस्तान हमारा है, हम बलूचिस्तान के बच्चे हैं, औलाद हैं बलूचिस्तान के। लेकिन दूसरी तरफ आप ख़ातून को इस्तेमाल करके अटैक करना, ये हमारे बलोची रस्म रिवाज में तो नहीं है, ये हमारे कबायली रस्म रिवाज में तो नहीं है। मेरे भाइयों और बहनों, बलोची रस्म रिवाज में हमारी ख़ातून की एक अहम किरदार है, ठीक है ना जी। ख़ातून का एक इंटरवीनर आप इंग्लिश में कह लें, पीस इंजीनियर आप इंग्लिश में कह लें, उसका वो किरदार है। ये किरदार नहीं कि आप फलाने को फलाने के साथ लड़ाएं। बलूचिस्तान में अगर आप आएँ, अगर दो अकवाम के दरमियान लड़ाई शुरू है, वापस आ रहा हूँ कि बलोच नौजवानों को, बलोच ख़वातीन को गलत इस्तेमाल किया जा रहा है। गलत इस्तेमाल से मुराद ये है कि हमारा बलोची जो माशरा है, उधर मैं से जैसे कहा कि अहम हमारा किरदार है वुमेन का, और उनका बड़ा एक इम्पोर्टेंट वैल्यूड प्लेस है। लेकिन दुश्मन आपको इस्तेमाल कर रहा है कि क्योंकि हमारे जो आप के जो सिक्योरिटी, हमारे जो वीकनेस हैं, उसको एक्सप्लॉइट किया जा रहा है। अगर बिलफर्ज बलोच किसी खातून को हम चेक करें हमारे सिक्योरिटी, क्यों मुझे एहसास है, मुझे पता भी है कि हमारे जो सिक्योरिटी इदारे हैं, हमारे फोर्सेस हैं, वो चादर और चार दिवाली का वो कॉन्सेप्ट रखते हैं, क्योंकि वो बलूचिस्तान के लोकल भी हैं उसमें। लेकिन ये जो दुश्मन आपको इस्तेमाल कर रहा है कि आपसे सुसाइड बॉम्बिंग्स करवा रहा है, ये काबिल मज़म्मत है। और हम दुश्मन को ये पैगाम देना चाहते हैं कि ये हमारी जो रस्म रिवाज है, हम इसकी पामालियाँ कभी होने नहीं देंगे। दूसरी तरफ अगर आ, क्योंकि एज अ बलोच नौजवान, जो जैसे कि हम हमने होश संभाला है, हमारे आगे दो चॉइसेस आते हैं। एक चॉइस अपने मुल्क के लिए, अपने लोगों के लिए, अपने हकूक़ के लिए लड़ें। दूसरी चॉइस होता है कि बंदूक उठा के पहाड़ों पे आप जाएं और मुल्क के ख़िलाफ़ लड़ें। जो लोग सरेंडर कर रहे हैं उन ये खुशआइंद बात है, इसमें हम नहीं कहते आप सरेंडर ना करें, क्योंकि रियासत एक माँ है, रियासत पाकिस्तान हमारा रियासत हमारा माँ है, और औलाद से जितनी भी गलतियाँ हों वो माँ माफ़ कर देती हैं। तो ये एक खुश आइंद एक्सपीरियंस है और मैं बलूचिस्तान का वाहिद जो हल है वो रिकन्सिलेशन, कॉन्फ्लिक्ट मैनेजमेंट के बगैर नहीं है, क्योंकि इसी का जो ये यही फैक्टर हमारे जो बलूचिस्तान के डेवलपमेंट में बड़ा ऑब्स्टिकल बनाया हुआ है। तो लिहाजा मैं फिर अपने बलोच नौजवानों से जो कि कहते हैं कि बलोची जो विज़न है उनके हम अलमबरदार हैं, लेकिन बलोची विज़न को फ़ौरन आपके जो फैक्टर्स हैं उन्होंने हाईजैक किया हुआ है। बलोची जो हमारा असल विज़न था, जो बलोचियत का हम नारा लगाते थे, बलोचियत का जो असल हमारा ऑब्जेक्टिव था वो ये नहीं कि हम स्टेट के ख़िलाफ़ लड़ें। ठीक है, स्टेट से गलतियाँ होती हैं, लेकिन इसका ये मतलब नहीं कि आप उसी उसमें आकर पहाड़ों पे जाए वगैरह करें, ठीक है ना जी। हमारा जो असल मिशन था पीस, प्रॉस्पेरिटी, अमन अमान और डेवलपमेंट में था। आज मैं फिर आप सबसे दरख्वास्त करता हूँ कि अगर बलूचिस्तान का ये हाल रहा, और स्टेट से भी मैं ये अपील करता हूँ कि बलूचिस्तान की जो तरक्की के वो काम हैं वो आप प्रायोरिटाइज उनको करें आप, ठीक है ना जी। और फिर मैं फिर दरख्वास्त करता हूँ कि अगर बलूचिस्तान के मसाइल, बलूचिस्तान के हालात ऐसे रहें तो मैं समझता हूँ कि बलूचिस्तान में जो तरक्की याफ्ता लोग हैं, ख्वाह वो बलोच हो, ख्वाह वो पंजाबी हो, ख्वाह वो सिंधी हो, जो भी हो, वो कभी हमारे सूबे में नहीं आएंगे। और उसके बरअक्स आप देख सकते हैं कि हमारे जो बलोच हैं, तरक्की याफ्ता लोग हैं, वो पंजाब में अपना खुशहाली, अपनी डेवलपमेंट, तरक्की याफ्ता किरदार अदा कर रहे हैं, सिंध में अपना किरदार अदा कर रहे हैं। वो क्यों कर रहे हैं? वो इसलिए कर रहे हैं कि पंजाब ने, सिंध ने, ख्वाह वो के पी के हो, वो उनके जो अवाम हैं उन्होंने बलोच नौजवानों को, जो तरक्की याफ्ता लोग हैं, जो नॉलेज स्मार्ट लोग हैं, उनको अपनाया है। लेकिन हमारे तरफ क्या होता है, हमारे तरफ कोई बाहर से आता है, बड़े बड़े सीटों पे बैठते हैं, हम हम उनको नहीं छोड़ते। क्यों? क्योंकि ये भाई हम उनको बुरा भला कहते हैं, उनको टारगेट करते हैं। तो इसीलिए बलूचिस्तान का ये हाल है आप सबके सामने। तो आखिर में मैं ये कहना चाहता हूँ कि बलूचिस्तान हमारा सूबा है, पाकिस्तान हमारा मुल्क है, ये मुल्क भी हमारा है, ये इदारे भी हमारे हैं। तो लिहाजा जो भी आप कदम उठाते हैं सोच समझ के आप कदम उठाएं। और आखिर में क्योंकि बलूचिस्तान की जो आवाज़ है उसको बहुत कम मरकज़ में बहुत कम सुना जाता है। तो इसी मौके का मैं फ़ायदा उठाना चाहता हूँ कि क्योंकि मैं शहीद के एक फैमिली से बिलोंग करता हूँ, हमारी कबायली जो स्टेटस है वो भी आप लोगों के सामने है, लेकिन कुछ ऐसे लोग भी हैं जिनके घरों से, जो कहते हैं ना ब्रेड विनर, वो भी तंजीमों ने शहीद किया है। उनके घरों में सिर्फ ख़वातीन हैं। तो अपने दोस्तों के साथ, अपने कबायली अमायदीन के साथ मैंने ये मशवरा किया तो कुछ अरसे पहले कि हम शोहदा फोरम के नाम से एक ऐसा प्लेटफॉर्म बनाएं जिनमें जो हमारे शोहदा के वुरसा हैं, जो हमारे शोहदा के लवाकिन हैं, उनका जो मुतालबात हैं हम वो ऐवान ऐवान तक पहुंचाएं। तो आप सब की तवस्सुत से आ, मैं शोहदा फोरम का आप सबको दावत भी देता हूँ, क्योंकि ये एक आ, अच्छा काम भी है और बलूचिस्तान में कभी भी नहीं हुआ। और जैसे मैंने अपने स्टार्टिंग में कहा कि बलूचिस्तान शोहदा की सरज़मीन है, तो आप भी जो नौजवान हैं जिनको आप जानते हैं कि वो शहीद के लवाकिन हैं या उनका आ, किसी शहीद के साथ ताल्लुक़ है, आप उनका इस प्लेटफॉर्म में रजिस्टर करवाएं ताकि उनके जो ख़ानदान के इलाज हैं, उनके जो तालीमी जो ऑब्स्टिकल्स वगैरह हैं और उनके जो दूसरे मामलात हैं उनको हम खुद ही हैंडल शोहदा फोरम से हैंडल करेंगे और उनको सपोर्ट करेंगे। तो आखिर में मैं फिर अपने नौजवान से गुजारिश करता हूँ कि सियासत आप करें, लेकिन सियासत की आड़ में आप अपने मुल्क की सलामती, मुल्क की बका को ठेस ना पहुँचाएँ। पाकिस्तान जिंदाबाद, शोहदाए पाकिस्तान पाइंदाबाद। जी एक वो आ, ये बात करेंगे फिर इकट्ठे कर लेते हैं, ये फिर इकट्ठे कर लेते हैं, सवाल जवाब फिर इकट्ठे, सवाल जवाब फिर इकट्ठे कर लेते हैं जी।
बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं तमाम मीडिया के साथियों का शुक्रिया अदा करता हूँ। मेरा नाम अली मदद जतक, मैं पीपल्स पार्टी का सेंट्रल कमेटी का मेंबर हूँ, एक्स मिनिस्टर, एक्स सूबाई प्रेसिडेंट पीपल्स पार्टी बलूचिस्तान। मैं आप दोस्तों का शुक्रिया अदा करता हूँ कि आज आप दोस्तों ने हमें टाइम दिया और हमारे आवाज़ को पाकिस्तान बल्कि मुल्क से बाहर भी पहुँचाने में आप लोग किरदार अदा करोगे। मैं मुख्तसर बात करूँगा क्योंकि पीपल्स पार्टी खुद ही शहीदों की पार्टी है। आपने देखा कि पार्टी की क़यादत चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी साहब और जनाब आसिफ अली जरदारी और पार्टी के तमाम लीडरशिप ने, जितने भी सीनियर लीडरशिप थे, नौ मई के वाक़यात पे सख्त अल्फाज में मजम्मत किया और कहा कि इन लोगों को सज़ा दिया जाए। दोस्तों, चूंकि मेरा ताल्लुक बलूचिस्तान से है, हमने सियासत समझो कि एटी सेवन से हम पैदाइशी पीपल्स पार्टी से मेरा ताल्लुक है, हमारा तीसरा ये नस्ल है। शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो को जब शहीद किया गया, हमने खुसूसन पीपल्स पार्टी ने उस शख्स को तनकीद का निशाना बनाया, मगर इदारों के खिलाफ कुछ नहीं बोला। जब शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो को शहीद किया गया, कारकुनों के साथ कराची कारसाज में हमारे तकरीबन तीन सौ के करीब वर्कर शहीद हुए। पीपल्स पार्टी की तारीख कुर्बानियों से भरी पड़ी है। हमारे वर्करों को कोड़े लगे, हमें हमारी क़यादत जेलें काटे, और हम इस हद तक नहीं गए कि हम जी एच क्यू पे हमला करें या हम अपने पाक फौज के पर हमला करें। हमने बिल्कुल उस डिक्टेटर को हमने टारगेट बनाया, मगर हमने इदारे के खिलाफ कभी भी आवाज नहीं उठाया। और जनाब आसिफ अली जरदारी ने, आपने खुद देखा कि बलूचिस्तान में हालात क्या था, यहां पे मोहतरमा बेनजीर भुट्टो को शहीद किया गया, हमने पाकिस्तान खपे का नारा लगाया, मगर हमने इस तरह नहीं किया। चौदह साल जनाब आसिफ अली जरदारी जेल काटा। जब नेप का टीम जरदारी हाउस आया जनाब आसिफ अली जरदारी को गिरफ्तार करने के लिए, क्या पीपल्स पार्टी के साथ वर्कर नहीं थे? कभी उन लोगों ने मुज़ाहमत नहीं किया। टीम को गले लगा के अपने बेटी से इजाजत करके वो जेल चला गया। और ईद का रात हमारी बहन मोहतरमा फरियाल तालपुर को पकड़ के जेल में डाला गया। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने पुरअमन एहतजाज किया, मगर एक दिन के लिए ये गाली गलोच के जो ब्रिगेड, जो गाली गलोच के और फसादात के सरबराह को जब गिरफ्तार किया गया, आपने देखा हमारे मुल्क का हालात को और हमारे जी एच क्यू पे, क्वेटा में किस तरह हर जगह पे तोड़ फोड़, अवाम को इतना नुकसान दिया गया कि आज मैं समझता हूं दस साल तक जो हमारे पाकिस्तान के नुकसान हुए वो पूरा नहीं होंगे। ये मुल्क है, हम है, हम जमहूरी तरीके से सियासत करते हैं। हमारे जितने शोहदा है पीपल्स पार्टी के, इतने मैं समझता हूं कि इमरान खान के वर्कर नहीं है। वो ऐसा कोई वर्कर नहीं है जिसने पांच साल दो साल, मैं आपके सामने बैठा हूं कि हम पचास दफा जेल गए हैं, बारह महीना, चौदह महीना, तेरह महीना, सात महीना, ये जलाओ घेराव की केस में, मगर इस हद तक पीपल्स पार्टी नहीं गया है। और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी इस मुल्क का वाली वारिस है। इस मुल्क के दरख्त को हमने खून दिया है और देते रहेंगे। हमेशा इस मुल्क को मजबूत करने के लिए पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने किरदार अदा किया है। शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो ने इस मुल्क को एटमी कुव्वत बनाया, शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो ने इस मुल्क को मिसाइल टेक्नोलॉजी दे दिया, जनाब आसिफ अली जरदारी ने इस मुल्क को सीपैक का तोहफा दिया, जो कि इमरान खान ने इसको ख़त्म करने के लिए बड़ा कोशिश किया। इमरान खान तो मुआहिदा कर रहा था कि इस मुल्क के एटमी पावर को हम ख़त्म करके किसी और को दे, कभी इस्लामी टच देने की कोशिश, कभी फलान देने की कोशिश, जिसका पाकिस्तान पीपल्स पार्टी सख्त अल्फाज में मजम्मत करता है। यही हमारे इदारे के नौजवान अपने बहन, अपने बच्चियों, अपने बेटों की शादियों पे नहीं पहुंचते, हमारे हिफाजत करने के लिए वो रातों रात जागते हैं। और ये लोग अपने वर्करों को, अपने नौजवानों को जो है ना।
Zong four G लाया साठ जीबी की वीकली प्रो प्लस ऑफर सिर्फ चार सौ साठ रुपए में। इस।